हेलो विवर्स मैशी ग्रिंस में आपका स्वाकत है अगर आपके घर में आपके बेक्यार्ड में फ्रंट यार्ड में आपकी बालकानी में या आपकी छथ पर रूप पर अगर थोड़ी सी भी जगा हो तो आप भी अपना सकते हैं अपना चोटा सा garden या kitchen garden जिसमें आप उगा सकते हैं 100% organic vegetables, flowers plants और decorative plants, fruit plants वो भी बहुती easy तरहें जैसे, है ना, इन्हें उगाने के लिए हमें किस तरह की container की जरूरत होती है, इसके लिए हमें कौन सी soil use करना चाहिए, fertilizer कौन सा होना चाहिए, pesticide कौन सा होना चाहिए, कितना watering दे किस तरह से की जाती है, और अगर ये plant vegetables या fruits है, तो इनके harvesting किस तरह से की जाती है, ये सारी बाते हम खुल कर करेंगे, लेकिन अगर आपने हमारे चैनल मेशी ग्रिंस को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज हमारे चैनल मेशी ग्रिंस को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो का भी से लाइक कर दीजिए, और शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि वीडियो आपके लिए काफी यूसफुल होने वाली है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, आज हम जानेंगे कि फूल को भी यानि कॉलिफलाउर को किस तरह से ग्रो किया जाता है, है ना, इ इसके सीड्स किस तरह से लेना चाहिए, इसके सीड्स नरसरी में आराम से मिल जाते हैं, या अगरिकल्चर शॉप से आराम से खरीच सकते हैं, जर्रली हमें इसे हाइबरेट की सीड्स यूस करना चाहिए, क्योंकि हाइबरेट की सीड्स होते हैं, इसके प्राण जल्दी ग् जिसमें हम सेड्स को हम जिसमें ग्रो करेंगे और दूसरा बड़ा मेन कंटेनर होंगा जिसमें हम इन सेड्लिंग को ट्रांस्प्रांट करेंगे है ना इस तरह का हम यह सेड्लिंग ट्रे यूज करेंगे इस ट्रे में हमें सॉयल मिक्स बनाना है यह सॉयल मिक्स हम इसके लिए इसे बनाएंगे कि इसमें तरह से हमारी settling हो हो सके Soil mix बनाने के लिए हमें इसमें 50 परसेंट garden size लेना है और इसमें 50 परसेंट हमें cockroquito pit मिला कर इसका жестling soil बनाना है है ना इस बहला हर एक section में हमें तीन से चार भीट डाल कर इस सा से भर देना है उसके अच्छी तरह से cover कर देना है, हलका सा पानी देना है, और इसे ऐसी जगा में रखना है, जहां सिर्फ इसे shed मिल सके, ज्यादा दूप में रखने से हमारे बीजों के जलने का खत्रा बना रहता है, है ना, चलिए अब update की तरफ आ जाते हैं, सिर्फ लगाए वे हमें पूरे 10 दिन हो चुके हैं, और अब यह देखिए हमारी 90% इसमें अच्छी तरह से shedlings या shedlings हो चुकी है, है ना, चलिए दूसरी update की तरफ आते हैं, हमें सिर्फ इसके अंदर लगाए वे 20 दिन हो चुके हैं, और अब पौदे इतने बड़े हो चुके कि हम इने एक अच्छे से container में transfer कर लेती हैं, इसके लिए हमें एक बड़ा सा अच्छा सा container चाहिए, आप चाहें तो growing bag भी ले सकते हैं, या फिर आप इस तरह का fruit carrot ले सकते हैं, अगर आप fruit carrot यूज़ कर रहे हैं, तो इसके लिए हमें 21 इंच लंबा होना चाहिए, 18 इंच इसमें deep होना चाहिए, और इसकी जो चोड़ाई है, ये कम से कम आपको solar inch होना चाहिए, इस तरह से ये container हम use कर सकते हैं, अब बात करते हैं, तो इसके लिए हमें best potting soil बनाना है, और उसके लिए हमें चाहिए 50 परसंट हम garden soil लेंगे, river sand 25 परसंट, वर्मे compost 25 परसंट, इस तर से mix करके इसे container में भरेंगे, और फिर हम यहाँ पर 80 इंच की दूरी पर इन फुल गोवी के जो plant है, जो germinate हो गए है, जिसकी seedlings हो गई है, इन्हें हम इसमें transfer कर देते हैं, है ना, चलिए अब update की तरह आजाते हैं, seedling को transplant किये वे पूरे एक महीना हो चुके हैं, और अब हम plant का size इस तरह का हो गया है, plant को लगाए है, पूरे 90 दिन, तेन महीने हो गया है, और आलमस्ट हमारी जो है, यह पूल गोवी बनकर एक तरह से तैयार हो गई है, प्लान को लगाए है, पूरे 4 महीने, याने 10-7 दिन हो गई है, और हमारी पूल गोवी, जो है, कौलिफलावर यार हो गई है और हर्वेस्टिंग के लिए तैयार है इसके हर्वेस्टिंग करने का सिंपक तरिका यही है कि इसे हमें मिट्टी को हलका सा थोड़ा सा नीचे से डीला करना चाहिए और पर जो इसके उपर का जो इसका स्टैम है इसे दीरे से काट कर अलग करना चाहिए और इस आप आप इसको फीडिंग कराना चाहे तो आप इसे लिक्विड फर्टिलाइजर दे सकते हैं इसके लिए हमें वर्मी कॉम्पोस्ट का liquid fertilizer या कॉडन कम्पोस्ट का या mixing दोनों का liquid fertilizer दे सकते हैं चलिए अब बात करते हैं pesticide की तो जो फुलगोवी का जो प्रांट होता है उसके उपर पेस्ट होने का बहुत ज़्यादा अटेक होने का खतर बना रहता है और इस तरह की उसमें डिसीज हो जाती है जैसे के इसे बचने का उपाई ये है कि हमें इस पर पेस्टिसाइड का स्प्रे करना चाहिए इसके लिए हमें क्लोरी पाइरफॉस 20% का स्प्रे बनाना चाहिए इसे बनाने का तरह का ये है कि हमें एक लिटर पाइनी में 5 अमेर क्लोरी पाइरफॉस का मिक्सर डालना चाहिए लिक्विड डालना चाहिए और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्सर बना कर बादों पर महीने में एक बार इसका स्प्रे करना चाहिए स्प्रे कर दो टाइम सिविस बात का ध्यान रखे कि स्प्रे हम फाल यानि के कॉली फ्लॉर पर ना डाले बलके इससे नीचे रूट्स में और पत्तो पर ही स्प्रे करें इससे इन फुल गोबी में लगने वाली इस तरह की जितनी बीमारिया हैं जैसे के पत्तो का पीला पढ़ना पत्तो में काले छेत पढ़ जाना या फुल गोबी में इस तरह की फंगस होकर पौदे का सड़ जाना ये सारे डिसिस से हमें रहत मिल जाती है तो बस आज की वीडिय के साथ तब तक के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग गॉड्ड ब्लेस यू बबाए